Boycott Bollywood के trend पर Arjun Kapoor ने मारी entry यां फिर कहा ये boycott boycott बहुत ज़्यादा हो रहा है अब और नहीं सहेंग अब हम फिर social media पर हो गए भारी ट्रोल Now I want to ask this question Arjun भाईया क्या दिल में बज रही है गंटिया और क्या क्या कह दिया अरजुन भाईया ने सब बताता हूं डीटेल में ये है अरजुन कपूर था सूपर मैन सल्मान खान के फैन जो ले लिया है इन्होंने पंगा ओडियंस ने कर दी माभैन थोड़ा सा अरजुन भाई के गाने पर वर्ट प्ले ही तो किया है अरजुन कपूर की रीसेंट फिल्म एक विलन रिटरंस का एक गाना था तेरी गलिया तेरी गलिया तेरी गलिया लेकिन उनको वो कुछ ऐसा सुनाई पड़ रहा है तेरी गालिया तेरी गालिया तेरी गालिया अरे वेटा बस बस इतने बुरे नहीं है अरजुन भाईया ऐसी बाते नहीं करते किसी के लिए और अरजुन भाईया को भी मैं यही सुझाब देना चाहूँगा जो इस बच्चे को दिया है कि अरजन भीया इतने बुरे नहीं है लोग ऐसी बाते नहीं करते उनके लिए पिछले काफी टाइम से बॉयकॉट बॉलिवूड का ट्रेंड सोशल मीडिया पर चला जा रहा है मैंने अपने पिछले वीडियो में ये बताया भी था कि वो क्या रीजन्स हैं कि सारी फिल्में एक साथ बॉयकॉट के ट्रेंड के तले दब गई हैं शमशेरा, ब्रहमासरा, लाल सिंग, चढधा से लेकर रक्षा बंधन और आने वाली फिल्म्स विक्रम वेदा से लेकर पठान भी इसी बॉयकॉट को जहल रहे हैं ना सिर्फ ये फिल्में बल्कि इन फिल्मों के स्टार्स भी बॉयकॉट की आंधी में फस गए हैं लेकिन सबसे मज़े की बाद आपको अब बताऊंगा इसी बॉयकॉट बॉयकॉट के दौर में आई अर्जुन कपूर भाई की एक विल्लन रिटर्न्स और सर्प्राइजिंगली वो बॉयकॉट नहीं हुई लेकिन उसका खास रीजन है पता है? किसी को पता हो या नहीं हमें पता है एक विल्लन रिटर्न्स इसलिए बॉयकॉट नहीं हुई क्योंकि जो लोग इस फिल्म को देख चुके थे वो यहीं कह रहे थे वो फिल्म इतनी बखवास थी कि किसी ने उसको बॉयकॉट करने की जहमत तक उठाई ही नहीं सबको यहीं लग रहा था कि छोड़ो यह तो वैसे ही कोई नहीं देखने जा रहा खेर बले ही तब अरजुन भाईया इस बॉयकॉट की सुनामी से बच गए थे लेकिन अब नहीं बच पारे क्योंकि फटे में टांग अडानाग भी कोई चीज होती है जहां करीना कपूर खान और आमिर खान भी लोगों से अब नीची आवाज में अपनी पुरानी जाने अन जाने में की गलतियों के लिए माफी मांग रहे हैं आप हो की खुला चालेंज ही फेक रहे हो कि ऐसा है अब बहुत जादा हो रहा है हमने गलती कर दी चुप रहे के ऐसा है भाईया बात सनो ओडियन्स को मनाना है तो अच्छा कॉंटेंट लेके आओ एडिट्यूड नहीं जैसी फ्लॉप बॉलिवूड दे रहा है बार-बार लगातार लोग सच में एक दिन बॉलिवूड का पॉयकोट करना छोड़ ही देंगे यूकि उनको भी पता होगा कि छोड़ो बेगार फिम्स बनाएंगे तो वैसे ही कोई देखने नहीं जाएगा वैसे honestly speaking जिस इंटर्व्यू में अर्जुन भाईया ने ये सारी बाते बोली है उसको देखके पहली बार ये feeling आई की वा क्या acting कर रहा है क्यूकि ऐसी convincing acting मैंने अर्जुन कपूर को करते हुए देखा ही रही है और ये मैं तब बोल रहा हूँ जब मैं इन भाई साब से एक बार मिल भी चुका हूँ इनका interview भी कर चुका हूँ और ऐसा नहीं है आर्जुन भाईया की boycott के चक्कर में सब film में पिट ही रही है क्या लगता है आप सब लोगों को कि आर्जुन कपूर का statement कि बॉलिवुड की चुपी का ना जायस फायदा उठाया जा रहा है सही है या नहीं क्यों हो रहा है बॉलिवुड का boycott नेपोडिजम की वजह से रिलिजिस फीलिंग्स हर्ट करने की वजह से या अनपेट्रियोटिक होने की वजह से या फिर कुछ और ही रीजन है नीचे बताओ कॉमेंट सेक्शन में या मेरे इंस्सेग्राम पे भी बता सकते हो हुआ हुआ हुआ